नाशकार मैं हूँ नीला स्वाक्त है आपका हमारे चैनल में आज का विशा है किस देवी देवता के आगे लंबी वाती लगती है किस देवी देवता के आगे गोल वाती लगती है पिपल बाड़ और आमला के नीचे कौन सी वाती लगती है इसके बारे में हम बात करेंगे पल और बाड़ के बेड़ के नीचे गोलवाती लगती है आमला के नीचे लंबीवाती लगती है अगर आप मैया जी की पूजा करते हैं तो लंबीवाती लगाएं मालाश्वी जी की पूजा करें तो लंबीवाती लगाएं और मादर्गा जी की पूजा करें तो लंबी वात्ती लगाएं कौल देवी की पूजा करें तो भी लंबी वात्ती लगाएं गोल वात्ती बगवान हनुमान जी के मंदर, राम जी के मंदर, बगवान शेवजी वुलनाजी के मंदर में जितने भी देवता हैं उनके समाक्ष आप गोलवाती ही लगाएं लंबी वाती देवी के स्थान पर इसलिए लगाई जाती है बांस वरिधी लक्ष्मी वरिधी के लिए तोर्शी जी के समाक्ष भी आप गोलवाती ही लगाएं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किजी, शेयर किजी, सबस्क्राइब किजी, थैक्स फर वाचिक दिस वीडियो